मैं आपसे एक बहुत ही सरल प्रश्न पूछना चाहती हूँ, पर ये एक ऐसी चीज़ है जिसे सभी ढूंढते हैं। कोई खुशी कैसे पा सकता है?
ओह,
ये एक वाकई सरल प्रश्न है, पर आज कोई भी खुश नहीं है।
आप ऐसा क्यों कह रही हैं? क्या मैं दुखी दिख रहा हूँ?
आप नहीं, पर हमारे आसपास कई लोग खुश नहीं हैं। या वे दूसरों की वजह से खुश नहीं हो पा रहे हैं, या उनके पास जो है उससे वे हमेशा कुछ और तलाशते रहते हैं। उनकी इच्छाएँ भौतिक हो सकती हैं या फिर अनुभव की इच्छा या कुछ भी।
एक सरल बात यह है कि हर इंसानी अनुभव का एक रासायनिक आधार है। जिसे आप शांति कहते हैं वो एक तरह का रसायन है, खुशी या आनंद दूसरी तरह का रसायन है, परम आनंद एक तरह का रसायन है, पीड़ा, चिंता और तनाव एक और किस्म के रसायन हैं। हर स्तर के अच्छे और बुरे एहसास आपके भीतर एक रासायनिक बुनियाद से जुड़े हैं। या कहें कि आप खुद एक तरह के रासायनिक सूप हैं। सवाल बस ये है कि क्या आप एक बेहतरीन सूप हैं या घटिया सूप? <laughs> अगर मैं दस अलग-अलग लोगों को सूप बनाने की सामग्री दूँ, एक ही सामग्री, दस लोग एक जैसा सूप नहीं बनाएँगे। दस सूप के दस अलग-अलग स्वाद होंगे।
Though the ingredients are same.
हालाँकि सामग्री वही है। इसी तरह हम सभी एक ही सामग्री से बने हैं, पर देखिए हमने खुद को कितने तरीकों से बनाया है। तो सूप बनाने पर ध्यान देने का समय है ताकि ये एक अच्छा सूप हो, ये घटिया सूप ना हो।
<laughs>
अगर आप आनंद का रसायन स्थापित करेंगे तो आप ऐसे ही होंगे। हम लोगों को यही सिखा रहे हैं। हम उन्हें खुश या शांत होने की सलाह नहीं दे रहे। हम उन्हें उनकी केमिस्ट्री को मनचाहा रूप देना सिखा रहे हैं। अगर आप आनंद का रसायन बना लें तो खुश होने की चिंता क्यों होगी? आप खुश ही होंगे।
वाकई सद्गुरु, आपने वाकई ऐसा संगठन बनाया है जहाँ बहुत से लोग वॉलंटियर हैं। वे खुश हैं। उदाहरण के लिए एक सकारात्मक माहौल और संस्कृति है। आपने ऐसा संगठन कैसे बनाया?
मेरे पास अद्भुत लोग हैं। मैं जहाँ भी जाता हूँ, मैं दुनिया में जहाँ भी जाता हूँ, मेरे चारों ओर खुशी और प्यार के आँसू देखे बिना मेरा एक भी दिन नहीं गुजरता। हर दिन कोई ना कोई प्यार और खुशी के आँसू बहाता है। मुझे नहीं लगता कि दुनिया में जीने का इससे बेहतर कोई तरीका है। हम सभी को अपने चारों ओर आनंद और खुशी का अपना घेरा बनाने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि यदि आप अपने स्वभाव से खुश नहीं हैं, यदि आप हमेशा दुख के भय के साथ घूमते रहते हैं, जब तक दुख का डर आप में है, आप अपने जीवन में हमेशा अधूरे कदम उठाएँगे, हमेशा आधे कदम।
You're not joyful by your own nature, if you're always going around with the fear of suffering, as long as fear of suffering is there within you, never walk your life It'll always be happen.
अधिकांश लोगों ने खुद को अपंग बना लिया है बस दुख के डर के कारण।
Most human beings cripple themselves simply because of fear of suffering. What will happen to me is always the question.
मेरे साथ क्या होगा? हमेशा यही सवाल। जो कुछ भी होता है मैं ऐसा ही रहूँगा।
Whatever happens, that's how I If this assurance comes to you, only now you will want to scale the peaks of life and see, what about If it happens, makes no difference to you.
जब आपको ये विश्वास होगा, सिर्फ तभी आप जीवन के शिखरों को छूकर देखना चाहेंगे। अगर कुछ होता है तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर कुछ नहीं होता है तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता।
If it doesn't happen, makes no difference to you. That's when you would like to really explore every dimension of life.
तभी आप वाकई जीवन के हर आयाम का पता लगाना चाहेंगे।
So first thing is that your way of being is not determined by what's around.
तो सबसे पहली और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आपके होने का तरीका आपके आसपास की चीजों से तय न हो। अगर आप खुद में ये पहलू ले आएं तो दुख का कोई डर नहीं होगा।
If you bring this one aspect, there is no fear of Once there is no fear of you will travel the breadth and length of life without hesitation.
जब दुख का कोई डर नहीं होगा तब आप बिना किसी हिचकिचाहट के जीवन के हर आयाम को छू पाएंगे।